तो कैसे हो मेरे सभी सब्सक्राइबर्स कॉंफरेंट्स दोस्तों का सज बताओं तो जब आईफोन 10 लॉंच हुआ था यानि की आईफोन एक्स जब लॉंच हुआ था तो दोस्तों लोगों को उसका ज्यादा क्रेज नहीं था फिर एपल ने लॉंच किया आईफोन 10 आर जिसे 2022 में आपको यह मुबाइल फोन लेना चाहिए फिर नहीं तो देखेंगे कि इस मुबाइल फोन में ऐसा क्या है जो आपको मजबूर कर देने वाला है 2022 में इस फोन को लेने के लिए और हां इस फोन गिववे भी है जिसके रूल्स आपको वीडियो के एंड में मिल जाएंग सबसे पहले बात करते हैं फोन के पोर्षन बटन लेटनिंग बारे में मेरे पास फोन रड गलर में हो राइट हन्साइड में आपको पावर तर्ण आउन आफ बटन देखने के लिए मिल जाता है लेफट साइड में वईलिम बॉकट्कर्स आपको मिल जाते हैं बॉत अश् conflicting एक speaker और एक lightning port मिल जाता है, ring button left hand side में ही है, phone में आपको किसी भी तरीके की fingerprint sensor नहीं मिलता है, यहाँ पर आपको face ID मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से 3D face recognition के साथ में work करती है, तो जैसा कि आप देखी सकते हो, face recognition sensor पे red color की एक light flicker mood पे रहती है, जो कि आपको face ID को recognize करती है, और दोस्तों iPhone XR बहुत जल्दी हमारी face ID को recognize कर लेता है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है कि slow है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा fast है, दोस्तों आपको एक second नहीं लगता face ID को recognize होने में, अब बात करते हैं phone की specifications के बारे में, इसमें आपको 6.10 inches की display मिल जाती है, A12 bionic chip है, front camera 7 megapixel का है, real camera 12 megapixel का है, 3 GB RAM है जो कि expandable नहीं है, 64 GB, 128 GB, 256 GB, storage के variant आपको इसमें देखने करे मिल जाते हैं, 2942 mAh battery है, iOS 12 इसमें running है, जो कि आपको iOS 15 का update नहीं है, last update इसमें iOS 12 का ही आया है, दोस्तों अब बात करते हैं में इस phone की sound quality के बारे में, iPhone में आपको बहुत अच्छी sound quality देखने के लिए मिल जाती है, तो आप खुद ही सुनिए, खेर मुझे पता है कि पूरी तरीके से आपको अनुमान नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी बहुत हद तक आपको यहां पर अनुमान मिल जाएगा, अप्रॉक्सिमेट आपको इसकी sound quality देखने के लिए मिल जाएगी, इस वीडियो में जो आप सुनेगे, तो आप सुनिए, तो आप मैंने वे कमेंट में जरूर बताइएगा, कि आपको इसकी sound quality कैसी लगी, और इसमें आपको 60Hz की IPS LCD डिस्पले देखने के लिए मिलती है, और दोस्तों अगर मैं आपको Android से comparison करके बताऊं, तो दोस्तों iPhone की जो 60Hz की डिस्पले है, वो Android के 144Hz की डिस्पले को भी फेल कर देती है, डिस्पले के मामले में बहुत बढ़िया डिस्पले है, कोई भी lag, कोई भी तरीगे का बग आपको iOS में देखने के लिए नहीं मिलता है, इस चीज़ का आप सभी को भी पता होगा, मैं आपको YouTube पे एक वीडियो प्ले करके दिखा लेता हूँ, यहाँ पे आप इसके जैसे लिए डिस्पले किसी भी Android में नहीं मिली है, दोस्तों मैंने बहुत सारे flagship यूज़ के लेकिन नहीं मिली है, एपल में आपको clock की application में भी stopwatch, timer, alarm, word clock जैसे features भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि मेरे personally बहुत ज़्यदा फेवरेट है, और फिर दोस्तों आ सारी देखने के लिए आपको इसे मिल जाती है, और यहाँ पे magnifier है, इसका कोई ऐसा use नहीं है, यह असल में जो आपका camera खुलता है, जो zoom करने में काम आता है, इसका ज़्यदा काम नहीं है, थोड़ा सा blur भी कर देता है, और watch के application है, और दोस्तों कुछ लोग कहते हैं कि iPhone मे आपको बहुत सारी applications free देखने के लिए मिलती है, और music के लिए मैं आपको Spotify सजेस्ट करता हूँ, Apple Music जो user interface वो भी इतना अच्छा नहीं है, और महंगा भी है, और दोस्तों Apple में आपको settings में हर एक application की अलग-अलग dedicated settings मिलती है, जो की मेरे को बहुत अच्छा feature लगता है, कि इ इसकी अलग dedicated setting आपको मिलती है, तो और दोस्तों मैं आपको इस phone के about में दिखाता हूँ, जनरल में जाते हैं, और यहां में आपको about में दिखाता हूँ, मेरे पा 64GB वाला variant है इस time, और यह iOS 12 पे run कर रहा है, जो कि आप आप आपे देखी सकते हो, मैंने बलर इसलिए कर रख चुकी है, लेकिन और जो जीचे हैं, जैसे कि यहां पे plan support है, phone support है, वो सारा available है, दोस्तों मेरी expire हो चुकी है, क्योंकि यह जो phone है, मैंने अपसे एक साल पहले ही purchase किया था, और दोस्तों आप बात करते हैं, इसके togles कहा पे होता है, togles कहा दो और फिर control center कह दो, top, right, upper corner प आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है, और यहां पर मैंने कॉस्टमाइजाशन कर रखिया, अगर मैं अपने power button को तीन बार टैप करता हूं, तो accessibility वाले mode में मैं यहां पे direct हो जाता हूं, दोस्तों लास्ट में बात करता है, camera के बारे में, single camera मिलता है, लेकिन यह आपको ग्रेट भी देखने के लिए मिल जाती है, यहां पर आपको जो real camera मिलता है 12 megapixel का है, front camera 7 megapixel का है, इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है, बर दोस्तों iPhone 12 megapixel वाले camera, Android 120 megapixel को भी fail कर सकता है, time lapse, slow mo, video, portrait shots, और video में 4K, 1080p ले सकते हो, 60 fps, 30 fps और 24 fps तक आप इसमें ल modes, live video, flashlight और सारे मामतवाँ features जो की camera में आपको मिलते हैं, और दोस्तों, camera के बात करता हूं, तो पूरा studio camera देखने के लिए मिल जाता है, panorama, vanorama, सब है इसके अंतर, camera के मामले में मेरे को बहुत अच्छा camera लगा, अगर आप YouTube की video से किसी चीज़ी वीडियो से बनाने चाते हो और दोस्तों, आप बात करते हैं, इस फोन के जो giveaway है, उसके rules के बारे में, rules दोसो, आपको चार rules देखने के लिए मिलते हैं, एक है दोस्तों, आपको चैनल को subscribe करना होगा, एक comment करना होगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तभी है आपको like करना होगा, और इस वीडियो अच्छी लगी हो, तो like करेगा, और हाँ चैनल को share आप कर सकते हो, अगर आपका मन चाहे, तो मिलते हैं, अगली वीडियो में, तब तक के लिए, bye, bye और जहन,